आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने Pendrive Ko अपने Mobile Se Connect Kaise कर सकते हो। यहाँ पे आपके पास कोई सा भी मोबाइल हो, आप आसानी से कनेक्ट कर सकते हो, बस आपका मोबाइल 2018 के बाद का होना चाहिए। इसके लिए चाहिए आपको Pendrive, आपका मोबाइल और साथ में चाहिए आपको एक ओटीजी। तो यहाँ पे हमारे पास ओटीजी है जो हमारे मोबाइल में लग जाता है। पर मैं आपको बता दूं, अगर आपका मोबाइल सैमसंग और रेडमी यानी एमआई का है तो उसमें ओटीजी डायरेक्ट कनेक्ट हो जाती है, उसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है। पर अगर आपका फ़ोन ओप्पो, वीवो या कोई और मोबाइल है तो उसमें ओटीजी ऑप्शन को अंदर से चालू करना पड़ता है। तो आप सेटिंग में जाके यहाँ पे, अगर आपके पास कोई और सा मोबाइल है तो यहाँ पे आप एडिशनल सेटिंग में जाके ढूंढ लीजिए, नीचे आपको ओटीजी मिल जाएगा। तो आप उसे चालू कर लीजिए पहले, फिर ओटीजी कनेक्ट करें। यहाँ पे आप ओटीजी लगाइए अपना, यहाँ पे ऐसे करके, और अपना Pendrive आप कनेक्ट कर दीजिए ऐसे करके। सिंपल, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा वेट करना है। और ऊपर की तरफ से आपको एक यूएसबी का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इसे नीचे करें। यहाँ पे आपको दिखा देगा यूएसबी स्टोरेज या यूएसबी ड्राइव, आप इस पर टच करें और यहाँ पे आपका जो Pendrive है यहाँ पे शो करा देगी। इसमें चार फोल्डर हैं, अगर आपको नहीं मिलता है तो आप अपनी माई फाइल्स यानी फाइल मैनेजर में आ जाइए। इसके बाद यहाँ पे आपको फोल्डर ऑप्शन दिख जाएगा, इंटरनल स्टोरेज या स्टोरेज। तो यहाँ पे ऑप्शन आप देख सकते हैं लिखा है इसको यूएसबी स्टोरेज कनेक्टेड, आप इस पर टच करें और ये आपके पास आ जाएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।